आज मैं जो पॉइंट डिफाइन करने जा रहा हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टन पॉइंट है बिग अन्टू यानि कि इस तरह के सेंटेंस जैसे आते हैं मैं वाइड बोर्ट पर लिखा हूँ वह हसने लगा यानि कि लाश्ट में लगा सब्द रहेगा जैसे वह हसने लगा वह खाने लगा वह पढ़ने लगा वह जाने लगा वह बात करने लगा इस तरह सेंटेंस आते हैं तो हम पर बिग अन्टू का ही उच्चिया जाता है यानि कि begin to अब आप बनाओगे कैसे उसका rules मैं बता रहा हूँ इन example के थुरू कि आप आसानी के साथ समझ जाओगे यानि example मैं बता दूँगा और आप समझ जाओगे कैसे आपको sentence बनाना है बहुत ही आसान है हमारे इसी तरह से वीडियो देखने के लिए आप लोगों से एक request है कि हमारे चैनल को please subscribe कर दीजिए और bell icon को press कर दीजिए जिससे कि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए आसानी के साथ यहां पर है वह हसने लगई यहां पर use किया जाएगा begin to अब बिगन to का कैसे युच करोझे आप वह हसने लगए तो पहले आपको ही लिखना ही मीस वा फिर begin to विगन उसके बाद क्या है हसने लगा ही बिगेंटू लाफ वह हसने लगा बन गया इसी तरह से वह जाने लगा अब इसको भी के अकार्डिंग बना दीजें ही हो जाएगा ही फिर बिगेंटू ही बिगेंटू फिर जाने क्या होता है गो ही बिगेंटू गो उसी तरह हुआ सोने लग इसका होगा ही विगें टू सिलीप उसके बाद हुआ रोने लगा इसका होगा ही विगें टू वीप यानि कि सेंटेंस बहुत आसान है सिर्फ आपको रूल से मालूम होना चाहिए इसी तरह हुआ खेलने लगा अब इसको भी बना दीजिए इसी के काड़ी ही विगें टू प्ले उसके बाद है मुकेश जाने लगा मुकेश जाने लगा यानि कि ही नहीं मुकेश है मुकेश उसको भी इसी तरह बनाओ मुकेश हो जए मुकेश विगेंटू गो मुके जाने लगा आगे है वह बात करने लगी यानि कि वह को क्या कहेंगे सी विगेंटू टाक यानि कि वह बात करने लगी सेंटेंस बहुत आसानी के साथ बन गया है हानिकि वह हसने लगा सब्सक्राइं लगा सब्सक्राइब गया बिगेंटू का उच्पार से छोगा हो। दुमसे पहले भी वक्त के सिकंदर हुए हैं जहां होते से उन सहेंसाहों के महार आज बने Украї पर उनके मगबरें हैं